तो गाइस देखिए SSC GD के एग्ज़ाम चल रहे हैं और अभी तक जितने भी शिफ्ट के एग्ज़ाम हुए हैं उन्हीं शिफ्टों के आधार पर कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो कि आने वाले शिफ्टों के एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्न श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है आगे। तो देखिए जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा या दूसरे से पहले बनने में लगता है वही तरीका आगे अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले तीन दो एक ज़ीरो से हम लोग क्या बनाते हैं, पाँच चार तीन और दो। तो देखिए पहले हम लोग तीन से पाँच बनाते हैं तो इसमें कितना जुड़ा दो, दो से चार बनाया तो इसमें कितना जुड़ा दो, एक से तीन बनाया तो इसमें कितना जुड़ा दो, और जीरो से दो बनाया तो इसमें कितना जुड़ा दो। तो आगे भी यही तरीका लगेगा, सड़सठ तिरपन के लिए भी यही तरीका लगाएंगे, सभी डिजिट में दो दो जोड़ देंगे तो आपका आंसर मिल जाएगा। छः में दो जोड़ा आठ, सात में दो जोड़ा नौ, पाँच में दो जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा सात, और तीन में दो जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच। तो नवासी पचहत्तर आपका आंसर आ जाएगा। तो option A is right answer. अगला है देखिए नीचे दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। विषम क्या होता है? चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से तीन ऑप्शन जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, समान हो जाते हैं, और जो एक ऑप्शन बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, विषम हो जाता है, अलग हो जाता है, असंगत हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। तो बावन क्वेश्चन में आपका विषम कौन सा हो जाएगा, पाठक। ये आपका विषम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेखक, मुद्रक और प्रकाशक ये सभी क्या हैं, ये सभी प्रकाशन के अंग हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में विषम समूह छांटना है। तो देखिए पहले एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। ऑप्शन एक देखिए एच के बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आता है, आई, जो कि दिया हुआ है। ऑप्शन बी में देखिए एच एन के बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आता है, ओ। मतलब पहले और चौथे का कंपैरिजन करेंगे क्योंकि ये लगातार अल्फ़ाबेट आते हैं, एन के बाद ओ, एच के बाद आई। ऑप्शन सी चेक करते हैं, एस के बाद कौन सा आता है, टी, जो कि दिया हुआ है। ऑप्शन डी देखिए चेक करते हैं, डब्लू के बाद क्या आता है, एक्स आता है, लेकिन दिया हुआ है यहाँ पर जेड। तीन ऑप्शन आपके सेम हो गए, एक आपका अलग हो गया, तो विषम कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला है यदि ई बराबर पाँच, अमेंडमेंट बराबर नवासी, तो सेक्रेटरी के लिए क्या होगा? देखिए एक्चुअल में ई का कोड क्या होता है, पाँच, जो कि दिया हुआ है। अब अमेंडमेंट के लिए देखेंगे क्या तरीका लगा, नवासी कैसे आया। तो सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। ए का होता है एक, एम का होता है तेरह, ई का होता है पाँच, एन का होता है चौदह, डी का होता है चार, फिर एम का होता है तेरह, फिर ई का होता है पाँच, एन का होता है चौदह, टी का होता है बीस। इन सभी को अगर जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, हमें मिल जाता है गाइस नवासी। क्या मिल जाता है, नवासी। अब हम लोग यही तरीका सेक्रेटरी के लिए लगाएंगे।
तो सेक्रेटरी के सारे अल्फ़ाबेट के कोड लिख देते हैं। एस का कोड कितना होता है? उन्नीस होता है। ई का कोड कितना होता है? पाँच। सी का होता है थ्री। आर का होता है अट्ठारह और ई का होता है पाँच। फिर टी का होता है बीस, ए का होता है एक, आर का होता है अट्ठारह, वाई का होता है पच्चीस। इन सभी को जोड़ने पर आपका आंसर क्या आएगा? एक सौ चौदह। Option C is right answer. अगला है, यदि टिम्बर को एक कूट भाषा में बर्मिट लिखा जाए तो उस कूट भाषा में बेंटर को किस प्रकार लगे, किस प्रकार लिखा जाएगा? जो तरीका टिम्बर के लिए लगेगा वही तरीका बेंटर के लिए लगाएंगे। तो टिम्बर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T I M B E R, इससे आपका क्या बनना है? बर्मिट, B E R M I T. देखिए लास्ट के जो तीन अल्फ़ाबेट हैं उठ के आगे आ गए और स्टार्टिंग के जो तीन अल्फ़ाबेट हैं वो उठ के लास्ट में चले गए और पीछे से पलट गए। ओके, यही तरीका हम लोग लगाएंगे बेंटर के लिए, B E B A N T E R. तो लास्ट के जो तीन अल्फ़ाबेट उठ के आगे आ जाएंगे वैसे ही सेम, और स्टार्टिंग के तीन अल्फ़ाबेट हैं ये पलट जाएंगे पीछे से, तो एन ए बी ये हो जाएगा। तो आपका क्या हो जाएगा आंसर? छप्पन का आंसर हो जाएगा option B, turnip. Option B is right answer. अगला है, यदि यूनिवर्सिटी को एक कूट भाषा में ये नंबर लिखा जाता है तो उस कूट भाषा में ट्रस्टी को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो सबसे पहले यूनिवर्सिटी के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, यू एन आई ये हो गया, फिर V E R S I T Y. Okay guys, अब देखिए यू का कोड कितना दिया हुआ है? एक, एन का कोड कितना है? दो, आई का कोड कितना दिया हुआ है? सात, बी का कितना दिया हुआ है? तीन, ई का कोड कितना दिया हुआ है? नौ, आर का चार दिया हुआ है, एस का कितना दिया हुआ है? आठ, आई का कितना दिया हुआ है? सात, और टी और वाई का पाँच और छः दिया हुआ है। अब हमें किसका बताना है? ट्रस्टी का। तो ट्रस्टी के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो देखिएगा इस कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं। टी का कोड ऊपर कितना है? पाँच, तो टी के नीचे पाँच लिख दिया। आर का कोड ऊपर कितना है? चार, तो चार लिख दिया। यू का कोड कितना है स्टार्टिंग में यूनिवर्सिटी में? एक, तो एक लिख दिया। एस का कोड ऊपर कितना है? आठ, आठ लिख दिया। टी का हम लोग लिख चुके हैं पाँच, तो पाँच लिख दिया। बाई का कितना है? छः, तो छः लिख दिया। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा? चौवन अठारह छप्पन, चौवन अठारह छप्पन। तो option C is right answer. अगला, चिन्हों के किस अदल बदल से निम्न समीकरण सही हो जाएगा? तो समीकरण दिया हुआ है, इसमें से एक ऑप्शन चुनना है और उन्हीं चिन्हों को अप्लाई करना है एल एच एस में, और एल एच एस अगर सॉल्व करते हैं तो वो आपका आर एच एस के बराबर आ जाए, मतलब दोनों पक्ष आपके बराबर हो जाए, ऐसा आपको ऑप्शन चुनना है। तो वो ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, पहले देखिए पैंतीस प्लस, देखिए भाग की जगह प्लस कर देंगे, प्लस की जगह भाग कर देंगे, तो प्लस है प्लस की जगह भाग कर दिया। फिर आया सात मल्टीप्लाई फाइव और भाग पाँच, भाग की जगह क्या कर देंगे प्लस, फिर माइनस छः। इसको सॉल्व करते हैं, बॉडमास रूल लगाए अप्लाई करेंगे तो पैंतीस में सात का डिवाइड करेंगे तो पाँच इंटू पाँच प्लस पाँच माइनस छः, तो पच्चीस प्लस पाँच माइनस छः, मतलब आपका आ गया तीस माइनस छः मतलब चौबीस, दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए, चौबीस आपका दे रहा है, तो option C is right answer. नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक आरोही क्रम दर्शाएगा, छोटे से बड़े मतलब, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। पहले आएगा रेखा बनाओगे आप, रेखा के बाद कोण, फिर उसके बाद कोण के बाद त्रिभुज, उसके बाद वर्ग। निर्देश है प्रश्न संख्या बासठ से पैंसठ के लिए दिए गए विकल्पों में से उस सही विकल्प को चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करेगा। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे, कैसे करेंगे इसको, तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। ए का कोड होता है एक, ई का होता है पाँच, तो एक से पाँच बनने मतलब ए से ई बनने में क्या हुआ, चार जोड़ा। अब हम लोग ई से आई बनाते हैं, आई का होता है नौ, पाँच से नौ बनने में चार जोड़ा, पीछे सभी में चार जोड़ा तो आगे भी चार जोड़ेगा, तो नौ में चार जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा तेरह, तेरह किसका होता है, एम का। फिर तेरह में चार जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा सत्रह, सत्रह होता है क्यू का, जो कि आगे दिया हुआ है, मतलब कंडीशन सेटिस्फाइड कर गई। तो पहला अल्फ़ाबेट आपका क्या हो गया, एम। अब सभी के लास्ट वाले उठाते हैं, डी से बनाते हैं एच, डी का होता है चार, एच का होता है आठ, तो चार जोड़ा। अब एच से हम लोग एल बनाते हैं, एल का होता है बारह, आठ से बारह बनने में चार जोड़ा, तो आगे भी चार जोड़ेगा तो बारह में चार जोड़ेंगे तो सोलह, सोलह किसका होता है, पी का। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी एम पी। अगला है क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर क्या आएगा, तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। आई, ए से बनाते हैं आई, ए का कोड होता है एक, आई का होता है नौ, एक से आठ बनने में तो आठ जुड़ा। अब आई से क्यू बनाते हैं, क्यू का होता है सत्रह, नौ से सत्रह बनने में क्या हुआ, आठ जुड़ा, दो में आठ आठ जोड़ा तो आगे भी आठ जोड़ेगा, तो सत्रह में आठ जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस किसका होता है, बाई का। तो पहला अल्फ़ाबेट आपका क्या आ गया, बाई। अब सभी के दूसरा उठा लेते हैं, बी से बनाते हैं, बी का कोड होता है दो और जे का होता है दस, तो इसमें भी देखिए आठ जोड़ा। अब जे से आर बनाते हैं, आर का होता है अट्ठारह, दस से अठारह बना तो इसमें भी आठ जोड़ा, तो दो में आठ आठ जोड़ा तो आगे भी आठ जोड़ेगा, अठारह में आठ जोड़ेंगे तो छब्बीस, छब्बीस किसका होता है, जेड का। तो बाई जेड आपका दो अल्फ़ाबेट मिल गए, बाई और जेड। ऑप्शन ए में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट आ रहे हैं बाई जेड, लेकिन ऑप्शन बी, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में नहीं आ रहा, तो एक ऑप्शन बचा वही आपका आंसर हो जाएगा, तो option A is the right answer. अगला है यहाँ पर देखिए नंबर बताना कि कौन सा आएगा। दो, सबसे पहले दो से छः बनाते हैं, दो से छः बनने में चार जोड़ा, फिर छः से चौदह बनाते हैं, छः से चौदह बनने में कितना जोड़ा, छः से चौदह बनने में आठ जुड़ा। अब चौदह से छब्बीस बनाते हैं तो इसमें कितना जुड़ा? बारह जुड़ा। तो एक चीज़ देखिए, चार और आठ के बीच डिफरेंस कितने का है? चार का। आठ और बारह के बीच चार का। तो आगे भी चार का डिफरेंस होगा तो चार को बारह में जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सोलह, और सोलह को छब्बीस में जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो जोड़ देते हैं, मतलब आपका आंसर आ गया बयालीस। Option D is right answer. देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा? तो छः से बारह बनाया तो इसमें देखिए कितना जोड़ा? छः। बारह से इक्कीस बनाया तो इसमें जोड़ा नौ। इक्कीस से तैंतीस बनाते हैं तो इसमें कितना जोड़ते हैं? बारह। अब देखिए छः और नौ के बीच डिफरेंस कितने का? तीन का। नौ और बारह के बीच डिफरेंस कितने का? तीन का। तो आगे भी तीन का डिफरेंस होगा, इस तीन को बारह में जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा पंद्रह, और पंद्रह को तैंतीस में जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा आंसर आठ और चार, तो आपका आंसर आ गया अड़तालीस। Option B is right answer. प्रश्न संख्या छाछठ से इकहत्तर के लिए निर्देश है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षर अथवा संख्या को चुनिए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, तो यहाँ पर क्या आएगा? देखिए गाइस, जिस प्रकार जीवन का जो विलोम शब्द होता है मृत्यु होता है, उसी प्रकार आशा का क्या होता है विलोम शब्द? निराशा। Option C is right answer. अगला है बृहत का संबंध है विशाल से, तो आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो देखिए गाइस, जिस प्रकार बृहत और विशाल ये दूसरे, ये दोनों क्या है? पर्यायवाची। तो ऐसा ही एक ऑप्शन चुना दोनों जो एक दूसरे के पर्यायवाची हों। तो गोल मटोल मोटा, एक ही बात है, पर्यायवाची है। तो option C is right answer. Next question है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो देखिए जिस प्रकार जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा या दूसरे से पहले बनने में लगेगा, वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो हम लोग बी सी से डी आई बनाते हैं, तो बी का कोड होता है दो, सी का होता है तीन और डी का होता है चार, आई का होता है नौ। तो दो से चार बनने में तो दो जुड़ रहा है, लेकिन तीन से नौ बनने में कितना जुड़ा रहा है? छः। यही तरीका डी ई के लिए लगाएंगे। डी का कोड होता है चार, चार में पहले दो जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा छः, छः किसका होता है? एफ का। अब ई का कोड कितना होता है? पाँच, तो पाँच में हम लोग कितना जोड़ेंगे? छः, तो ग्यारह आ जाएगा। ग्यारह किसका होता है? के का। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? एफ के। एफ के किसी में आ रहा है? नहीं आ रहा है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है, यहाँ पर आप बाई की जगह के कर लीजिएगा तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. अगला है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। सबसे पहले हम लोग ए सी ई को चेक करते हैं। ए का कोड होता है एक, सी का होता है तीन, ई का होता है पाँच। एक से तीन बनने में दो जुड़ रहा है, तीन से पाँच बनने में दो जुड़ रहा है। पहला चेक हो गया। आप के आई जी को चेक करते हैं।
के का होता है ग्यारह, आई का होता है नौ, जी का होता है सात। तो ग्यारह से नौ बनने में क्या हुआ? दो जुड़ा। ग्यारह से नौ बनने में दो घटा, नौ से सात बनने में दो घटा। पहले दो दो जुड़ा, फिर दो दो घटा। अब एम ओ क्यू को चेक करते हैं। एम ओ क्यू, एम का होता है तेरह, ओ का होता है पंद्रह, क्यू का होता है सत्रह। तेरह से पंद्रह बनने में दो जुड़ा, पंद्रह से सत्रह बनने में दो जुड़ा। पीछे देखिए क्या तरीका लगा था, पहले दो दो जुड़ा था, उसके बाद दो दो घटा था। अब आगे भी यही तरीका लगेगा, दो दो जुड़ा है, अब एक ऐसा ऑप्शन चुनना है जिसमें दो दो घटेगा, तो वो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option A W U S. W का होता है तेईस, यू का होता है इक्कीस, एस का होता है उन्नीस। सभी में दो दो घट रहा है, तो option A is right answer. अगला है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा या दूसरे से पहले बनने में लगता है, वही तरीका आगे अप्लाई करते हैं। तो नौ से अट्ठाईस बनाते हैं, तो नौ में तीन का मल्टीप्लाई सत्ताईस, अट्ठाईस बनाना तो एक और जोड़ देंगे तो आपका कितना आ जाएगा? अट्ठाईस। यही तरीका छप्पन के लिए लगेंगे करेंगे। छप्पन में सबसे पहले तीन का मल्टीप्लाई, तीन छः अठारह की आठ हासिल लगा एक, तीन पाँच पंद्रह एक सोलह, तो एक सौ अड़सठ, और इसमें एक और जोड़ देंगे तो आपका कितना आ जाएगा? एक सौ उनहत्तर। Option D is right answer. अगला है देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर क्या आएगा? तो बारह से पैंतीस बनाते हैं, तो सबसे पहले बारह में तीन का मल्टीप्लाई तो आपका आ गया छत्तीस, और इसमें एक घटा देंगे तो आपका पैंतीस आ जाएगा। यही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। सोलह में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, और इसमें एक घटा देंगे तो फोर्टी सेवन, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, तो ये आपका हो रहा है। लेकिन आपका सैंतालीस आंसर किसी में नहीं मिल रहा है। अगर हम लोग सोलह में अगर चार का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिलता है? सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चक्को चौंसठ, और इसमें एक हटा देते हैं तो हमें कितना मिलता है? तिरसठ। तो आपका आंसर हो सकता है ऑप्शन डी। दो तरीके लग सकते हैं, अगर सैंतालीस दिया होता आंसर तो आपका हो सकता था, लेकिन आपका आंसर आ रहा है तिरसठ। अगला है निम्नलिखित, देखिए बहत्तर से सतहत्तर के लिए आपको निर्देश है, निम्नलिखित में से उसे चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। तो विषम वाला बताना है, तो बहत्तर में आपका सबसे अलग कौन सा हो जाएगा? वर्षा। Option D is right answer. क्यों? देखिए नदी में जल होता है, झील में जल होता है, महासागर में जल होता है, लेकिन वर्षा वो तो केवल वर्षा जल को बरसाती है। तो सबसे विषम आपका कौन सा हो गया? Option D. अगला देखिए आपका तिहत्तर में बताना है विषम कौन सा होगा आपका, तो तिहत्तर में आपका विषम हो जाएगा ऑप्शन सी शाही। राजा अलग है, रानी एक ही है, राजकुमार एक ही है, मतलब तीनों एक ही राज्य के होते हैं, लेकिन शाही आपकी अलग चीज़ है। चौहत्तर में आपको आंसर बताना है, विषम बताना है कौन सा होगा। तो एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। पहले ऑप्शन को चेक करते हैं, देखिए जी का कोड होता है सात, एल का होता है बारह, ओ का होता है पंद्रह और वी का होता है बाईस। तो देखिए सात से बारह बनने में क्या हुआ, पाँच जुड़ रहा है, और बारह से पंद्रह बनने में तीन जुड़ रहा है, और पंद्रह से बाईस बनने में सात जुड़ रहा है। ऑप्शन बी चेक करते हैं, सी का होता है तीन, एफ का होता है छः, के का होता है ग्यारह और आर का होता है अट्ठारह। तो तीन से छः बनने में कितना जुड़ा? तीन जुड़ा। छः से ग्यारह बनने में पाँच जुड़ रहा है और सात ग्यारह से अठारह बनने में सात जुड़ रहा है। ऑप्शन सी चेक करते हैं, आई का कोड होता है नौ, एल का होता है बारह, क्यू का होता है सत्रह, एक्स का होता है चौबीस। नौ से बारह बनने में तीन जुड़ रहा है, बारह से सत्रह बनने में पाँच जुड़ रहा है और सत्रह से चौबीस बनने में सात जुड़ रहा है। देखिए ऑप्शन बी और ऑप्शन सी सेम है, लेकिन ऑप्शन ए सबसे अलग है। ओके गाइस, ऑप्शन डी भी चेक कर लेते हैं। ए का होता है एक, डी का होता है चार, आई का होता है नौ, पी का होता है सोलह। एक से चार बनने में तीन जोड़ा, चार से नौ बनने में पाँच जोड़ा और नौ से सोलह बनने में सात जोड़ा। तीन ऑप्शन आपके सेम हो गए, लेकिन ऑप्शन ए में ऐसा नहीं है, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन ए। एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ पचहत्तरवां, गॉड बार और रैट और पेपर में विषम कौन है? विषम बताना है कि विषम इसमें से कौन है। ओके, कमेंट करके बताइएगा। सतहत्तर का मैं आपको विषम बताना है। देखिए आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ जो कि दिया हुआ है, छः का स्क्वायर होता है छत्तीस, नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी और सात का स्क्वायर होता है उनचास, लेकिन दिया हुआ है पचास, तो विषम कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी। क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। सोनम अपने घर से दक्षिण की ओर पचास मीटर गई, तो मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट दक्षिण नीचे की तरफ होता है, तो कितना गई? पचास मीटर। फिर बाईं ओर मुड़कर बीस मीटर गई, बाएं आपका कौन सा हो जाएगा? इधर की तरफ, कितना गई? बीस मीटर। फिर उत्तर की ओर मुड़कर तीस मीटर गई, उत्तर कहाँ होता है? ऊपर की तरफ होता है, कितना गई? तीस मीटर। इस स्थान से उसका घर किस दिशा में है? तो यहाँ से ये दूरी, मतलब ये क्या, ये दिशा जो है ये कौन सी है? कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं, दिशा बतानी उसका घर किस दिशा में है लास्ट पॉइंट से। तो देखिए हम लोग क्या करते हैं, दिशा वाला वो बना लेते हैं कार्तीय तल। तो उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा क्या होती है? उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा क्या होती है? उत्तर पश्चिम। तो आपका आंसर आ जाएगा उत्तर पश्चिम। Option D is right answer. तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।